Good evening all of you. तो चलिए आज हम लोग शुरू करने वाले हैं class 12th का इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में जो चैप्टर नंबर 9 है उसका चैप्टर का नाम है Co-ordination compound. यह आपके बोर्ड एग्जाम के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता ही है, लेकिन अगर यदि आप, आप लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी बैठते हैं तो वहाँ पे भी देखेंगे कि Co-ordination compound से हर एक बार क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, तो चलिए यह चैप्टर हम लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है समझना। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि यह जो चैप्टर है इससे हम लोगों के बोर्ड एग्जाम में 3 मार्क्स का क्वेश्चन आता है। अब बहुत लोगों को क्या होता है कि यह चैप्टर बहुत ही कठिन लगने लगता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वे लोग अच्छा तरीके से सभी चीज़ों को नहीं समझ पाते हैं। कैसे ऑक्सीडेशन स्टेट निकाला जाता है ये नहीं समझ पाते हैं, कैसे कोऑर्डिनेशन नंबर निकालेंगे ये भी नहीं समझ पाते हैं, लिगेंड्स कौन-कौन होते हैं वो भी नहीं पहचान पाते हैं, लिगेंड्स के ऊपर चार्ज कितना होता है वो भी नहीं पहचान पाते हैं, और इससे जो क्वेश्चंस आता है आईयूपीएसी नेम लिखने के लिए वो भी बच्चे से नहीं हो पाता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि उसको बारीकी तरीके से बहुत ही आसान मेथड से नहीं बताया जाता है। उन लोगों को ऊपर ऊपर बता दिया जाता है तो बच्चे क्या होते हैं कि छोड़ देते हैं ये सब करना, क्योंकि उन्हें बहुत ही कठिन लगने लगता है, कुछ समझ में ही नहीं आता है कि आखिर हम लोग इसको कैसे क्या करें। आप चाहे तो अपने सीनियर लोगों से भी पूछ सकते हैं कि आपको Co-ordination compound कैसा लगा था पढ़ने में, तो अधिकांश का क्या जवाब होगा कि हमें बहुत कठिन होता था यह चैप्टर को समझने में। उन लोग भी कहते होंगे कि सारा चैप्टर कवर कर लेते थे, लेकिन Co-ordination compound, हालाँकि सभी लोग बोलते हैं कि यह चैप्टर बहुत ही आसान है, लेकिन हम लोगों से बनता ही नहीं था। बहुत बार कोशिश करते थे तो तब भी हम लोग नहीं बना पाते थे। तो इसी चलते हम क्या किए हैं, हमारे बच्चे तो सभी बना ही लेते हैं, या Co-ordination compound हो या फिर कोई भी चैप्टर हो, तो उसे बहुत ही आराम तरीकों से क्या करते हैं, हर एक क्वेश्चन को डील कर लेते हैं। लेकिन मैंने अगल-बगल के जो बच्चों को देखा तो मुझे लगा कि नहीं, मुझे भी प्लेटफॉर्म ऑनलाइन में ही आना चाहिए, जिससे क्या होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चा भी सीख सके और अपने बोर्ड एग्जाम में अच्छा से अच्छा मार्क्स ला सके। इसी चलते आज हम लोग क्या किए हैं, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आने की कोशिश किए हैं और हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हर एक क्वेश्चन, हर एक चैप्टर जितना भी होगा, हर एक चीज़ों को हम लोग कवर करने की कोशिश करेंगे। हमारा कोशिश यही रहेगा कि हम जितना से जितना आसान तरीकों से आपको समझा सके, ठीक है। बशर्ते आपको क्या करना पड़ेगा, आप शांति जगह में जाएँ और पूरा बारीकी से हमारे वीडियो को लगातार देखते चले जाएँ। आप हमारे एक ही लेक्चर से पता चल जाएगा आपको कि आखिर हम किस टाइप से पढ़ाने वाले हैं और आपको कितना हद तक समझा पाएँगे, ठीक है। अगर यदि हमारा वीडियो पूरा पसंद आता है तभी आप क्या करें कि हर एक लेक्चर को फॉलो करते चले जाएँ।
मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आपको हर एक चीज़ आराम से समझ में आएगा। आपको सिर्फ यही चैप्टर नहीं, आपको जितना भी चैप्टर्स होंगे सभी बहुत ही आसान तरीकों से समझाया जाएगा और आप बहुत ही आसान तरीकों से सीख भी पाएंगे। तो हम लोग ज़्यादा बात नहीं करते हैं, हम लोग क्या करेंगे आज कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का जितना भी हम लोग कर पाएंगे उतना हम लोग करने की कोशिश करेंगे। तो इससे हम लोग को तीन मार्क्स का जो क्वेश्चन आता है वो हम लोग से एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। रही बात हम लोग को मार्क्स और हम लोग को सीखने की, तो दोनों अलग-अलग बात होती है। हम लोग तो मार्क्स के लिए तो पढ़ ही लेते हैं, लेकिन हम लोग कुछ नया चीज़ सीखेंगे कैसे वो भी आपको यहाँ पे बताया जाएगा। क्योंकि देखिए हम लोग अभी सिर्फ मार्क्स के लिए पढ़ रहे हैं, लेकिन अगर यदि हम लोग आईएससी पास आउट हो जाएंगे, उसके बाद हम लोग को जब साइंस लेके चलेंगे, हम लोग जब यहाँ पे केमिस्ट्री लेके चलेंगे, तो हम लोगों को क्या होता है बहुत ही गहराई तक जाना पड़ेगा। और उतना गहराई गहराई तक जाने के लिए हम लोग को क्या होगा कि छोटा-छोटा चीज़ को जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है। इसी चलते हम लोग को क्या होगा, मार्क्स पर तो हम लोग पूरा फुल्ली उसमें डिपेंड तो है ही, लेकिन उतना ही में नहीं रहना है। हम लोगों को हर एक चैप्टर को, हर एक जितना भी टॉपिक रहेगा उसको भी हम लोग अच्छा तरीका से कवर करेंगे, ताकि हम लोगों को आने वाले दिन में कहीं भी किसी तरह की परेशानी ना झेलना सके। ठीक है, चलिए तो हम लोग देर नहीं करते, हम लोग इस चैप्टर को शुरू करते हैं और जितना से जितना जल्द हो सकेगा हम लोग इसको कवर करके पूरा चैप्टर को कंप्लीट कर देंगे। ठीक है, तो देखिए शुरू करते हैं हम लोग। कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री आखिर होता क्या है? तो केमिस्ट्री का वह ब्रांच जहां पे हम लोग क्या करते हैं, कॉम्प्लेक्स साल्ट के बारे में स्टडी करते हैं, तो वैसा हम लोग को ब्रांच को हम लोग क्या बोलते हैं, कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, the branch of chemistry that deals with study of complex salt are known as coordination chemistry. यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री में, यहाँ पे कोऑर्डिनेशन साल्ट जो होता है, मतलब कॉम्प्लेक्स साल्ट जो होता है, इसका हम लोग आईयूपीएसी नेम देखेंगे और इसका हम लोग टाइप देखेंगे कि कितने टाइप होते हैं, और इसके हम लोग बहुत सारे एग्जाम्पल भी देखेंगे। तो यहाँ पे जो हम लोग स्टडी करेंगे वो हम लोग क्या करेंगे, कॉम्प्लेक्स साल्ट के बारे में ही स्टडी करेंगे। बात समझ में आया? तो कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री क्या होता है, तो केमिस्ट्री का वह ब्रांच जिसमें हम लोग क्या करते हैं, तो कॉम्प्लेक्स साल्ट के बारे में स्टडी करते हैं, तो वैसा ब्रांच को हम लोग क्या बोलते हैं, कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री। अब देखिए यहाँ पे हम लोग आता है मॉलिक्यूलर या एडिशन कंपाउंड। मॉलिक्यूलर या एडिशन कंपाउंड क्या होता है इसे हम लोग समझते हैं। तो कुछ नहीं है ये दोस्त, ये क्या है सो समझिए पहले। मॉलिक्यूलर, मॉलिक्यूल से ही कुछ समझ में आ रहा है कि क्या होगा, यहाँ पे कुछ मिलके हम लोग क्या हो रहा है, मॉलिक्यूल बन रहा होगा। तो यहाँ पे क्या होता है कि हम लोग को स्मॉल जो छोटे-छोटे जो होते हैं, जो सिंपल साल्ट होते हैं, वो क्या होते हैं आपस में कंबाइन कर लेते हैं और कंबाइन करने के बाद एक बड़ा मॉलिक्यूल का निर्माण करते हैं, और वही जो बड़ा मॉलिक्यूल जो बनता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, मॉलिक्यूलर या फिर एडिशन कंपाउंड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मॉलिक्यूलर कंपाउंड या फिर एडिशन कंपाउंड। क्या होता है, कुछ नहीं है। देखिए बहुत ही आसान तरीकों से आप समझने की कोशिश करें, ये बहुत बड़ा बड़ा चीज नहीं है, बहुत ही छोटा छोटा चीज है। समझिए कि मॉलिक्यूलर कंपाउंड आखिर होता क्या है। तो हम लोग क्या करते हैं कि दो या दो से अधिक जो हम लोग को छोटा या फिर छोटा जो सिंपल होता है साल्ट, वो क्या होते हैं कि आपस में क्या होते हैं, कंबाइन हो जाते हैं, और आपस में कंबाइन होने के बाद एक क्या होता है, बहुत बड़ा मॉलिक्यूल का निर्माण करते हैं और वही मॉलिक्यूल का जो लार्ज मॉलिक्यूल होता है वही मॉलिक्यूल को हम लोग क्या बोलते हैं, मॉलिक्यूलर कंपाउंड बोलते हैं या फिर एडिशन कंपाउंड बोलते हैं। बात समझ में आया? चलिए यहाँ पे इंग्लिश में लिखा हुआ है उसको भी पढ़ देते हैं। क्या लिखा हुआ है, when two or more than two simple and small salt molecules combined among themselves to form a large molecule, then this large molecule formed is known as molecular या फिर एडिशन कंपाउंड। वही चीज बताया है कि जब हम लोग दो या दो से अधिक सिंपल स्मॉल सॉल्ट जो मॉलिक्यूल होते हैं वो लोग क्या होता है आपस में कंबाइन होते हैं और आपस में कंबाइन होने के बाद एक लार्ज मॉलिक्यूल का निर्माण करते हैं। तो जो लार्ज मॉलिक्यूल बनता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, मॉलिक्यूलर या फिर एडिशन कंपाउंड बोलते हैं। बात समझ में आया? चलिए अब इसको हम लोग समझेंगे कैसे, तो चलिए हम लोग इसको एग्जाम्पल के तौर पर समझते हैं, क्योंकि एग्जाम्पल लेकर अगर बताया जाए तो बच्चे क्या होते हैं बहुत जल्दी उसको समझ सकते हैं। बात समझ में आया? चलिए तो हम लोग इसको एग्जाम्पल के सहित हम लोग पढ़ते हैं। तो देखिए जैसा कि हम लोग फर्स्ट एग्जांपल को देखते हैं तो यहाँ पे देख रहे हैं कि पोटेशियम क्लोराइड, मैग्नीशियम क्लोराइड और फिर हम लोग क्या कर रहे हैं वाटर को मिलाने के बाद एक हम लोग को हम लोग को मतलब क्या बन रहा है, तो यहाँ पे देख रहे हैं हम लोग को बड़ा साल्ट बन रहा है। तो यहाँ क्या देख रहे हैं कि हम लोग को छोटा छोटा साल्ट, ये देखिए KCl जो है पोटेशियम क्लोराइड ये भी हम लोग को साल्ट है, मैग्नीशियम क्लोराइड है ये भी हम लोग को साल्ट है। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि छोटा छोटा जब हम लोग यहाँ पे साल्ट मिला रहे हैं तो मिलाने के बाद यहाँ पे देख रहे हैं कि एक बड़ा सा हम लोग को मॉलिक्यूल बन रहा है और यही जो मॉलिक्यूल बन रहा है बड़ा सा, इसी मॉलिक्यूल को हम लोग क्या बोलते हैं, मॉलिक्यूलर कंपाउंड बोलते हैं या फिर एडिशन कंपाउंड। यहीं से समझिए एडिशन कंपाउंड मतलब कि क्या बोल रहा है। और यहाँ पे जो हम लोग कंपाउंड की बात कर रहे हैं कैसा कंपाउंड, तो यहाँ पे हम लोग साल्ट के बारे में बात कर रहे हैं। किसके बारे में बात कर रहे हैं, साल्ट के बारे में। तो यहाँ क्या हो रहा है, एडिशन कंपाउंड का ही मतलब है कि यहाँ पे छोटे छोटे जो साल्ट होंगे उन लोग को जो मिक्स करेंगे, मिक्स करने के बाद यहाँ पे जो बड़ा मॉलिक्यूल बन रहा है वही मॉलिक्यूल को हम लोग क्या बोल रहे हैं, मॉलिक्यूलर कंपाउंड या फिर एडिशन कंपाउंड। बात समझ में आया? अब यहाँ पे जैसा कि बात आ जाता है साल्ट, तो आपको ये भी जानना बहुत जरूरी है कि साल्ट आखिर होता क्या है। तो जैसा कि आप जूनियर क्लास में पढ़े होंगे कि जब हम लोग एसिड और बेस को मिलाते हैं, जब हम लोग एसिड और बेस को मिलाते हैं तो मिलाने के बाद जो हम लोग को कंपाउंड बनता है वो हम लोग क्या बनता है, साल्ट बनता है। क्या बनता है, साल्ट। तो आपको पता है कि KCl और जो MgCl2 है ये दोनों क्या है, साल्ट है और छोटा-छोटा साल्ट है। तो जब ये दोनों को जब हम लोग मिक्स कर रहे हैं तो मिलाने के बाद यहाँ पे देख रहे हैं एक बड़ा सा मॉलिक्यूल का निर्माण हो रहा है। अब यहाँ पे देखिए मॉलिक्यूल क्या बन रहा है, KCl बन रहा है, MgCl2 बन रहा है और 6H2O। और यहाँ जितना जितना था उतना ही उतना यहाँ पे, लेकिन क्या हो रहा है तीनों एक में मिल गया है और मिलने के बाद क्या हुआ है तो एक मॉलिक्यूल का निर्माण किया गया है। ठीक है, उसी तरह से यहाँ पे देखिए क्या है, पोटेशियम सल्फेट है, यहाँ देखिए फिर एल्युमिनियम सल्फेट है, ये दोनों क्या हो रहा है आपस में कंबाइन करने के बाद क्या कर रहे हैं, फिर से यहाँ पे एक हम लोग को मॉलिक्यूल का निर्माण कर रहे हैं, बड़ा मॉलिक्यूल है और यही मॉलिक्यूल को हम लोग क्या बोल रहे हैं, मॉलिक्यूलर कंपाउंड बोल रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट चीज कि यहाँ पे देख रहे हैं चार मोल हम लोग को KCN है और फिर यहाँ पे FeCN2 का होल टू है। फिर यहाँ पे देख रहे हैं हम लोग ये भी हम लोग को क्या बन रहा है कि दोनों मिलने के बाद फिर यहाँ देख रहे हैं हम लोग को लार्ज हम लोग को क्या बन रहा है, एक मॉलिक्यूल बन रहा है। तो फिर यहाँ पे देखिए यहाँ पे भी कि कॉपर सल्फेट जो है यहाँ पे भी हम लोग को अमोनिया के साथ जब हम लोग को यहाँ मिल रहा है, मिलने के बाद फिर यहाँ देख रहे हैं कि यहाँ पे बहुत बड़ा हम लोग को मॉलिक्यूल बन रहा है। तो इस तरह का जो एग्जाम्पल है, यही सब एग्जाम्पल को हम लोग क्या बोलेंगे, मॉलिक्यूलर कंपाउंड बोलेंगे या फिर एडिशन कंपाउंड बोलेंगे। क्या होता है ये मॉलिक्यूलर कंपाउंड या फिर एडिशन कंपाउंड, तो हम लोग जान चुके हैं कि जब भी हम लोग दो या दो से अधिक सिंपल या फिर स्मॉल जो सिंपल और स्मॉल जो साल्ट होते हैं, मॉलिक्यूल होते हैं, वो सभी क्या होते हैं आपस में कंबाइन करने के बाद एक लार्ज मॉलिक्यूल का निर्माण करते हैं और वही जो लार्ज मॉलिक्यूल होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, मॉलिक्यूलर कंपाउंड बोलते हैं या फिर एडिशन कंपाउंड बोलते हैं। उसका एग्जाम्पल भी देख लिए। अब यहाँ पे देखिए कि बहुत बार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में आपको पूछा जा सकता है कि कार्नेलाइट जो होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, पोटाश आलम क्या होता है, उसका फॉर्मूला आप बताइए। तो बहुत बार क्या रहेगा, ऑप्शन में दिया रहेगा या फिर आपको वहाँ पे direct fill in the blanks में भी पूछ देगा कि कार्नेलाइट का फॉर्मूला क्या होगा, पोटाश आलम का फॉर्मूला क्या होता है। तो बहुत बार ये दोनों क्वेश्चंस पूछा जा चुका है, इसी चलते इसमें आप फोकस कीजिएगा। कार्नेलाइट क्या होता है, तो यहाँ पे देख रहे हैं कि K C L, M G C L two और सिक्स मोल। यहाँ पे देखिए ये जो मोल में कितने मोल में आपका वाटर है वो भी आपको देखना बहुत जरूरी है। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि कितना जो यहाँ पे एक्वस जो रहता है वहाँ पे देखिए वाटर में वो कितना मोल लिया जाता है। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि कार्नेलाइट जब पूछा जाएगा तो वहाँ पे देखते हैं कि वाटर जो मॉलिक्यूल होता है वो कितना मोल लिया जाता है, तो सिक्स मोल होता है। कितना मोल होता है, सिक्स मोल। तो कभी-कभी पूछा जा सकता है कि वहाँ पे जो कार्नेलाइट जो होता है उसमें हम लोग को वाटर कितना मोल प्रेजेंट होता है, तो इसमें क्या होगा, तो सिक्स मोल होगा। उसी तरह से जब आपको पोटास आलम होगा, ये चीज ये दोनों आप एग्जांपल रट लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि ये क्या होता है कि डायरेक्टली आपका क्वेश्चंस आने की संभावनाएँ बहुत होती है, या तो फिर आपका कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछ दे, या फिर आपका हो सकता है कि आप जिस भी बोर्ड से रिलेट करते हैं उसमें भी आपका पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये दोनों सिर्फ एग्जाम्पल आप याद कर लीजिएगा। कार्नेलाइट का एग्जाम्पल क्या होता है, तो यहाँ पे दोनों चीज याद कर लीजिएगा कि जब हम लोग K C L, M G C L two और सिक्स मोल एच टू ओ जब हम लोग मिलाते हैं तो हम लोग को प्रोडक्ट क्या बनता है, ये चीज बनता है, ठीक है। अब उसी तरह से जब पोटास आलम का फॉर्मूला क्या होता है, तो यहाँ पे देख रहे हैं कि के टू एस ओ फोर फिर एल्युमिनियम सल्फेट भी मिला रहे हैं, फिर वहाँ पे जब मिलाने के बाद यहाँ पे जो हम लोग को कंपाउंड बन रहा है वो हम लोग को क्या बन रहा है, पोटास आलम बन रहा है। अब फिर यहाँ से पूछा जाएगा कि जब पोटास आलम में जो हम लोग को सॉल्यूशन मतलब जो हम लोग रहता है उसमें पोटास आलम का मॉलिक्यूल, उसमें जो होता है कितना मोल हम लोग का वाटर वहाँ पे रहता है, तो हम लोग कितना देख रहे हैं कि यहाँ पे 24 मोल रहता है, कितना है 24, तो इतना हम लोग को मोल वाटर का यहाँ पे जरूरत होता है, ठीक है। चलिए तो ये दोनों का एग्जाम्पल आप याद कर लीजिएगा। बात समझ में आया? तो चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट चीज के बारे में बात करते हैं। मॉलिक्यूलर या एडिशन कंपाउंड भी कितना इसका टाइप होते हैं? दो टाइप होते हैं। कितने टाइप होते हैं? दो टाइप। एक होता है हम लोग का डबल साल्ट और एक होता है कॉम्प्लेक्स साल्ट। क्या क्या होता है? मॉलिक्यूलर एडिशन, मॉलिक्यूलर या एडिशन कंपाउंड जो है इसका दो टाइप होते हैं। एक होते हैं हम लोग का डबल साल्ट और दूसरा होता है कॉम्प्लेक्स साल्ट। अब वो दोनों के बारे में हम लोग कुछ चर्चा करते हैं। तो ये जो डबल साल्ट और कॉम्प्लेक्स साल्ट होते हैं उसका मॉलिक्यूलर जो कंपाउंड है उसका जो टाइप होते हैं कौन कौन सा, डबल साल्ट और कॉम्प्लेक्स साल्ट। इसको हम लोग समझते हैं। इसका सबसे पहले क्या बोलते हैं कि इसको तो हम लोग समझेंगे ही, साथ ही साथ जो हम लोग को एक क्वेश्चन आता है जो कि आपको पूछ भी सकता है जब सब्जेक्टिव जब आपका एग्जाम होगा तो कभी-कभी क्या होता है कि इससे भी क्वेश्चंस आने की ज़्यादा प्रोबेबिलिटी हो जाती है। तो ये क्वेश्चंस आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है। क्या है? तो स्टेट द डिफरेंसेस बिटवीन क्या चाहिए, तो डबल साल्ट और कॉम्प्लेक्स साल्ट, कि दोनों में से आपका इसमें डिफरेंस हम लोग को बताना होता है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसको जो हम लोग समझेंगे, समझने के लिए हम लोग इसका डायरेक्ट ही क्या करेंगे, डिफरेंस को भी समझते चले जाएँगे, तो वहाँ हम लोग और भी अच्छा तरीका से, बेटर तरीका से समझ सकेंगे। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं हम लोग डबल साल्ट को। तो डबल साल्ट के लिए हम लोग कैसे कैसे इसको डिफाइन करेंगे और कैसे कैसे हम लोग जानेंगे कि वह हम लोग को डबल साल्ट होता है और कॉम्प्लेक्स साल्ट हम लोग को क्या होता है, इसको हम लोग कैसे पहचानेंगे और इसको हम लोग कैसे डिफाइन करेंगे। तो चलिए इसका हम लोग फर्स्ट जब हम लोग देख रहे हैं डिफरेंस वो क्या है, सो देखिए, such type of salt which maintain their identity in solid state but gets dissociated in aqueous solution are known as क्या चीज, डबल साल्ट। और सबसे पहले क्या करते हैं कि आपको देखिए डबल साल्ट और कॉम्प्लेक्स साल्ट को बताने से पहले आपको एक चीज और बता देना चाहते हैं कि आप कैसे पहचानेंगे कि वही आपका डबल साल्ट है और कॉम्प्लेक्स साल्ट है। तो उसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले देखिए यहाँ जो हम लोग एग्जाम्पल लिए थे इसी से हम लोग समझते हैं। क्या चीज़ देखिए यहाँ पे देख रहे हैं कि हम लोग चार एग्जाम्पल लिए थे। चार एग्जाम्पल में से क्योंकि हम लोग देख रहे हैं कि मॉलिक्यूलर जो कंपाउंड होता है इसी का टाइप हम लोग को क्या है, तो हम लोग देखें कि डबल साल्ट और जो कॉम्प्लेक्स साल्ट है दोनों किसका टाइप है, तो मॉलिक्यूलर या एडिशन कंपाउंड का ही टाइप है। अब यहाँ पे जब एग्जाम्पल दिए हैं तो कहीं ना कहीं वो दोनों भी इसमें शामिल होंगे, है कि नहीं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि डबल साल्ट कौन सा हम, हम लोग का होता है और हम लोग कैसे पहचानेंगे, और जो हम लोग का जो कॉम्प्लेक्स साल्ट है वो हम लोग को कौन है और कैसे हम लोग उसको पहचानेंगे। तो यहाँ पे देखिए जो फर्स्ट नंबर का जो हम लोग एग्जाम्पल लिए थे, यहाँ पे जो देख रहे हैं इस वाला जो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए जितना हम लोग को मोल मोल पहचानने तो आपको आना ही, मतलब कि आपको तो आता ही होगा क्योंकि आप तो रेडॉक्स रिएक्शन भी पढ़ चुके हैं, है कि नहीं, इलेवेंथ क्लास में। चलिए तो अभी तक तो आप बहुत सारे रिएक्शन का काम भी कर चुके हैं तो आपको मोल तो पता ही होगा। तो देखिए यहाँ पे केसीएल जो है पोटेशियम क्लोराइड है, उसके पहले देखिए यहाँ पे कुछ लिखा नहीं है, इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे एक मोल छुपा हुआ है। मैग्नीशियम क्लोराइड के पहले भी कुछ नहीं लगा हुआ है, इसका मतलब है एक मोल इसमें भी है। अब यहाँ पे देखिए जो वाटर लगा है कितना मोल लिया है, सिक्स। अब यहाँ पे देखिए जो हम लोग को यहाँ रिएक्टेंट जो हम लोग लिए हैं और जो यहाँ पे हम लोग को प्रोडक्ट जो बना है, अब दोनों में देखिए कि कौन कितना मोल है। यहाँ पे देखिए कि KCl देखिए यहाँ पे एक मोल है, तो यहाँ देखिए प्रोडक्ट में भी जो KCl बना है वो भी कितना है, एक मोल है। फिर यहाँ पे देखिए कि मैग्नीशियम क्लोराइड जो है वो भी हम लोग को एक मोल था, तो हम लोग को प्रोडक्ट में भी कितना बन रहा है, एक मोल ही बन रहा है। वाटर देखिए यहाँ पे रिएक्टेंट में कि सिक्स मोल था, तो यहाँ पे देखिए प्रोडक्ट में भी कितना बन रहा है, सिक्स मोल ही बन रहा है। मतलब कि वैसा जो हम लोग को कंपाउंड या वैसा मॉलिक्यूलर कंपाउंड जिसमें हम लोग को क्या बन रहा है, इक्विमोलर हो, क्या हो रहा है, इक्विमोलर। यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ जितना मोल पहले था उतना ही मोल बाद में भी बन रहा है, तो इस टाइप का जो मॉलिक्यूल होंगे उनको हम लोग क्या बोलेंगे, तो उसको हम लोग डबल साल्ट बोलेंगे। क्या बोलेंगे, डबल साल्ट। यहाँ पे देखिए, और फिर हम लोग क्या करेंगे, और वैसा मॉलिक्यूल जिसमें हम लोग को इक्विमोलर नहीं होता है, मतलब कि यहाँ जो हम लोग रिएक्टेंट में जितना जितना मोल रहेगा उतना मोल हम लोग का प्रोडक्ट में नहीं होगा, तो उस टाइप के हम लोग का जो मॉलिक्यूल होगा उसको क्या बोलेंगे, कॉम्प्लेक्स साल्ट बोलेंगे। क्या बोलेंगे, कॉम्प्लेक्स साल्ट। डबल साल्ट क्या होता है कि दोनों तरफ हम लोग को इक्विमोलर में होना चाहिए, और जो हम लोग का कॉम्प्लेक्स साल्ट होता है वो क्या होता है कि दोनों तरफ हम लोग को बराबर नहीं होना चाहिए। तो आप बताइए कि ये जो सेकेंड नंबर जो एग्जांपल है, सेकेंड नंबर एग्जांपल आप क्या बोलेंगे इसको, डबल साल्ट या फिर आप बोलेंगे कॉम्प्लेक्स साल्ट। तो आप जैसा कि फिर देखेंगे यहाँ तो बोलेंगे अरे वाह, यहाँ देख रहे हैं हम लोग जो पोटेशियम सल्फेट है ये भी हम लोग को एक मोल है रिएक्टेंट में, और प्रोडक्ट में भी देख रहे हैं कि एक मोल है। यहाँ पे देखिए कि एल्युमिनियम सल्फेट भी एक ही मोल था तो बाद में भी एक ही मोल है। फिर यहाँ पे देखिए वाटर का 24 मोल था तो बाद में भी 24 मोल ही बन रहा है, मतलब कि ये तो इक्विमोलर में है, और इक्विमोलर में तो हम लोग जानते हैं कि डबल साल्ट क्या होता है कि उसमें जो इक्विमोलर जो रहेगा वही आपका क्या होता है, डबल साल्ट। तो इस तरह से आप बोलेंगे कि फर्स्ट वाला और सेकेंड नंबर क्या है, दोनों आपका डबल साल्ट का एग्जाम्पल है। अब आते हैं तीसरा नंबर में, तो तीसरे नंबर में देखें तो यहाँ पे देख रहे हैं कि पोटेशियम साइनाइड है वो आपका चार मोल है, और इधर देख रहे हैं पोटेशियम मतलब इधर जो आपका प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट में आपका जो पोटेशियम है यहाँ पे देख रहे हैं एक मोल बन रहा है। कितना है इधर, चार मोल था रिएक्टेंट में, प्रोडक्ट में कितना है, एक मोल है। और फिर यहाँ देख रहे हैं तो यहीं से आपको पता चल गया, पूरा देखने की जरूरत ही नहीं। एक भी एग्जाम्पल में भी अगर देख रहे हैं करेक्शन है तो इसका मतलब वो क्या है, कॉम्प्लेक्स साल्ट है। यहाँ देखें कि चार मोल और यहाँ देख रहे हैं एक मोल, तो यहाँ पे क्या हो गया, इक्विमोलर तो है नहीं, तो इक्विमोलर है नहीं तो आप क्या बोलेंगे उसको, डबल साल्ट बोलेंगे कि कॉम्प्लेक्स साल्ट। तो जैसा कि मैंने बताया था कॉम्प्लेक्स साल्ट के लिए कि देखेंगे कि दोनों तरफ क्या हो, इक्विमोलर में नहीं होगा, तो वैसा हम लोग मॉलिक्यूल को क्या बोलेंगे, कॉम्प्लेक्स साल्ट बोलेंगे। तो ये किसका एग्जाम्पल हो जाएगा, तो ये एग्जाम्पल हो जाएगा आपका कॉम्प्लेक्स साल्ट का। समझ में आया। अब आप ही बता दीजिए कि जो फोर्थ नंबर है, फोर्थ नंबर जो एग्जाम्पल है वो किसका जाएगा, डबल साल्ट या फिर आपका हो जाएगा कॉम्प्लेक्स साल्ट। तो आप देखिए यहाँ पे कि कॉपर सल्फेट, तो यहाँ पे देख रहे हैं कि सल्फेट ये सब सारा कुछ, तो यहाँ पे देख रहे हैं अमोनिया यहाँ कितना लिया है, चार मोल। तो यहाँ पे जो अमोनिया वाला था यहाँ पे देख रहे हैं एक मोल है, मतलब कि दोनों तरफ क्या हो गया, अनबैलेंस वाला हो गया। तो अनबैलेंस है तो अनबैलेंस मोल बोल रहे हैं, मतलब कि यहाँ जो मोलर है, मोल यहाँ पे देख रहे हैं तो मोल क्या हम लोग को इक्वल है क्या? नहीं है। मतलब कि जो ये रिएक्टेंट और प्रोडक्ट है ये दोनों में यहाँ पे देख रहे हैं तो यहाँ पे हम लोग इक्विमोलर कहीं दिख ही नहीं रहा है। इसका मतलब क्या हो जाएगा, बराबर नहीं है, तो इसका मतलब यही है कि यह किसका एग्जाम्पल हो जाएगा, कॉम्प्लेक्स साल्ट का हो जाएगा। बात समझ में आया? तो हमें आशा है कि आपको यहीं से क्लियर हो गया होगा कि आखिर हम लोग कैसे एग्जाम्पल, सबसे पहले आपको तो पता चल गया कि मोलिकुलर कंपाउंड होता क्या है, मोलिकुलर कंपाउंड का एग्जाम्पल भी आपको पता चल गया। अब उसी में हम लोग पढ़े कि मोलिकुलर कंपाउंड का दो टाइप होता है, कौन कौन, तो होता है डबल साल्ट और क्या होता है कॉम्प्लेक्स साल्ट। अब क्या होता है कि दोनों को हम लोग को पहचानना है, हम लोग क्या है कि नहीं है वो तो हम लोग पढ़ेंगे ही कि कॉम्प्लेक्स साल्ट क्या है, डबल साल्ट क्या है। सबसे पहले हम लोग क्या कर रहे हैं, उसका एग्जाम्पल को ही पहले पहचान ले रहे हैं कि आखिर हम लोग किसको डबल साल्ट बोलेंगे और किसको कॉम्प्लेक्स साल्ट बोलेंगे। तो वो भी आप पहचान लिए, यहाँ पे से चार एग्जाम्पल दिए थे, चारों में से आपको डिसाइड हो गया कि कौन कॉम्प्लेक्स होगा और कौन आपका डबल होगा। बस में मैं चलिए अब आपको और बेटर तरीके से समझ में आएगा कि इसका जब डिफरेंस करेंगे और जब उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे कि डबल साल्ट क्या है, कॉम्प्लेक्स साल्ट क्या है, तो आपको और बारीकी से समझ में आएगा कि अच्छा यही डबल साल्ट है, यही कॉम्प्लेक्स साल्ट है। चलिए, जैसा कि अभी हम लोग पढ़े थे डबल साल्ट के बारे में, जो फर्स्ट नंबर पॉइंट था, चलिए फिर से पढ़ लेते हैं। Such type of salt which maintain their identity in solid state but gets dissociated in aqueous solution are known as double salt. ये क्या बोल रहा है कि वैसा साल्ट जो हम क्या होता है अपने आइडेंटिटी को मेंटेन रखता है। कब कब मेंटेन करता है? तो वैसा साल्ट जो हम लोग को क्या होता है कि अपने आइडेंटिटी को वह मेंटेन करके रखता है। कब? जब हम लोग को सॉलिड स्टेट में होता है तब। लेकिन अगर उसको हम लोग क्या होता है कि अगर हम लोग एक्वस सॉल्यूशन में उसको हम लोग डालेंगे तो वह क्या होता है, डिसोसिएट हो जाता है, तो वह अपनी आइडेंटिटी को क्या होता है, खो देता है। मतलब कि जब उसको हम लोग सॉलिड स्टेट में रखेंगे, किसको, डबल साल्ट को, तो वह अपने आइडेंटिटी को मेंटेन करके रखेगा कि जो हम लोग को पहले था वैसा ही हम लोग को बाद में भी रहेगा अगर वह सॉलिड स्टेट में है तब। लेकिन अगर यदि उसको हम लोग क्या करेंगे कि सॉल्यूशन में अगर रखते हैं, एक्वस सॉल्यूशन में डालते हैं, तो वह क्या होगा, पुनः वो अपने में मतलब डिसोसिएट होना शुरू हो जाता है। तो डिसोसिएट हो गया तो वह अपना मेंटेन तो नहीं रखा है आइडेंटिटी का, आइडेंटिटी का जो पहले था वैसा तो नहीं रहा, वो तो डिसोसिएट हो गया। तो वैसा जो हम लोग को इस ये जो होता है इस तरह का जो होता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, डबल साल्ट के अंदर वह आता है। बात समझ में आया? अब यहाँ पे देखिए कॉम्प्लेक्स साल्ट, इसमें क्या हो रहा था डबल साल्ट में कि वह जो आइडेंटिटी, वैसा जो साल्ट होता है जो अपनी आइडेंटिटी को क्या होता है सॉलिड स्टेट में तो रखता है, लेकिन वह जो अगर उसको हम लोग एक्वस सॉल्यूशन में डालते हैं तो वह अपनी आइडेंटिटी को खो देता है। अब ये जो कॉम्प्लेक्स साल्ट होता है, कॉम्प्लेक्स साल्ट क्या होता है, तो वैसा हम लोग को साल्ट जो अपनी आइडेंटिटी को क्या होता है हमेशा मेंटेन रखता है। कब कब, तो अगर यदि उसको सॉलिड स्टेट में रख दिया जाए तब भी वह अपनी आइडेंटिटी को रखेगा, और अगर यदि उसको हम लोग एक्वस सॉल्यूशन में भी अगर डाल देते हैं तब भी वह अपने आइडेंटिटी को खोएगा नहीं। बात समझ में आया? इसमें क्या था डबल साल्ट में कि वह सॉलिड स्टेट में अपना तो कर रहा था, अपना मतलब आइडेंटिटी को तो रख रहा था मेंटेन, लेकिन जैसे ही उसको एक्वस सॉल्यूशन में डाले वैसे अपने वह क्या किया, आइडेंटिटी को खो दिया। लेकिन कॉम्प्लेक्स साल्ट क्या है, अगर यदि इसको सॉलिड में रखा जाए या फिर इसको एक्वस सॉल्यूशन में रखा जाए, दोनों में से इसको कुछ नहीं होगा, वह अपना आइडेंटिटी को मेंटेन रखेगा तो रखेगा, जैसा पहले था वैसा ही बाद में रहेगा। अब इसको, अब तो आपको पता चलेगा कि वह आइडेंटिटी जो आप कह रहे हैं मेंटेन रखने के लिए, यहाँ से क्या हो रहा है डिफिनेशन से हमको थोड़ा अच्छा तरीका से समझ में नहीं आ रहा है, तो थोड़ा आप अच्छा से क्लियरली आपको हम लोग, हम लोग को कुछ बताइए जिससे हम लोग पता चल सके अच्छा या अपनी आइडेंटिटी को खोया है कि नहीं खोया है। जैसे हम लोग वहाँ पे एग्जांपल देखे मोलिकुलर जो कंपाउंड था उससे हम लोग पता किया कि अच्छा ये डबल साल्ट होगा, अच्छा ये कॉम्प्लेक्स साल्ट होगा। उसी टाइप से आप बताइए कि आखिर हम लोग को यहाँ जो डबल साल्ट और कॉम्प्लेक्स साल्ट के बारे में जो आप बता रहे हैं कि आप कि वहाँ पे वह आइडेंटिटी को खोएगा कि नहीं खोएगा। जैसे कि आप बताएँ कि डबल साल्ट में कि वह सॉलिड स्टेट में अपना आइडेंटिटी को नहीं खोएगा, लेकिन जैसे ही उसको एक्वस सॉल्यूशन में डालेंगे वह अपनी आइडेंटिटी को खो देगा। कॉम्प्लेक्स साल्ट के बारे में आप बताएँ कि वह अपनी आइडेंटिटी जो होता है वो चाहे आप उसको सॉलिड स्टेट में रखिए या फिर उसको एक्वस सॉल्यूशन में रखिए, वह अपनी आइडेंटिटी को क्या करेगा, मेंटेन रखेगा। समझ में आया? तो ऐसे साल्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, कॉम्प्लेक्स साल्ट, और इसको क्या बोलते हैं, डबल साल्ट। तो देखिए जैसा कि हम लोग जो फर्स्ट क्वेश्चन मतलब फर्स्ट जो एग्जांपल लिए थे तो ये किसका था, डबल साल्ट का। अब यहाँ पे देखिए ये जो एग्जांपल लिया गया है, ये यहाँ पे देख रहे हैं कि जब हम लोग यहाँ पे जो बड़ा मॉलिक्यूल, जो लार्ज मॉलिक्यूल जो बना है, ये हम लोग को कैसा एग्जांपल है, ये हम लोग को डबल साल्ट है। अब ये डबल साल्ट जो यहाँ पे देख रहे हैं ये आपका क्या चीज में है, तो ये आपका सॉलिड फॉर्म में है। किसमें है, तो सॉलिड फॉर्म में है, ठीक है। अब देखिए इसको जब हम लोग लिक्विड फॉर्म में लगेंगे, मतलब कि एक्वा सॉल्यूशन में जब इसको डिजोल्व करेंगे तो तब हम लोग को क्या होगा, यह हम लोग को डिसोसिएट हो जाएगा। अभी यहाँ पे देखिए जब ये सॉलिड स्टेट में है तो ये क्या कर रहा है, अपनी आइडेंटिटी को क्या किया है, मेंटेन करके रख रहा है। लेकिन जब देखिए यहाँ पे जब हम लोग एक एग्जांपल लिए हैं, यहाँ पे देखिए वही एग्जांपल लिए हैं कार्नेलाइट का ही, तो उसको जब देख रहे हैं कि एक्वा सॉल्यूशन में जब हम लोग उसको डिसॉल्व किए तो वो क्या हुआ कि वो जो हम लोग को सॉल्ट था वो क्या हो गया, अपने में डिसोसिएट हो गया। देखिए पूरा क्या हो गया, डिसोसिएट हो गया, और वह क्या किया, अपने आइडेंटिटी को मेंटेन नहीं रख पाया। किसमें, एक्वा सॉल्यूशन में। सॉलिड स्टेट में जैसा था वैसा ही था, लेकिन जैसे ही उसको हम लोग एक्वा सॉल्यूशन में डिसॉल्व किए वो क्या किया, अपने आइडेंटिटी को खो दिया। उसी तरह से जब हम लोग देखते हैं डबल साल्ट में, किसमें देखते हैं, डबल साल्ट मतलब कि कॉम्प्लेक्स साल्ट में। डबल साल्ट का तो ये हो गया, कॉम्प्लेक्स साल्ट में जब देखते हैं तो कॉम्प्लेक्स साल्ट का ये देखिए, ये जो ऊपर लिखा गया है ये हम लोग देख रहे हैं कि ये हम लोग को क्या है, सॉलिड स्टेट में है, किसमें है, सॉलिड फॉर्म में है। तो सॉलिड फॉर्म में क्या कर रहा था कि जैसा उसका आइडेंटिटी पहले था वही आइडेंटिटी अभी भी था, लेकिन जैसे ही हम लोग एक्वस सॉल्यूशन में डालते हैं तो हम लोग को क्या कर रहे हैं कि ये देख रहे हैं हम लोग स्क्वायर ब्रैकेट से बाहर वाला, वो क्या हुआ है, सिर्फ डिसोसिएट हुआ है, लेकिन देखिए स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर वाला क्या डिसोसिएट हो पाया है क्या, नहीं। मतलब कि यहाँ हम लोग देख रहे हैं कि जो हम लोग को डबल साल्ट होता है, जो डबल साल्ट होता है वो पूरा डिसोसिएट हो जाता है, अपना आइडेंटिटी को पूरा एक्वा सॉल्यूशन में खो देता है। लेकिन वही हम लोग बात करते हैं किसका, कॉम्प्लेक्स साल्ट का। तो कॉम्प्लेक्स साल्ट में क्या होता है कि वह सॉलिड फॉर्म में अपना जैसा आइडेंटिटी था पहले वैसा ही तो रखता है, लेकिन हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ एक्वा सॉल्यूशन में भी डाल रहे हैं तब भी वो क्या किया, अपना आइडेंटिटी को मेंटेन रख के ही चलता है। क्योंकि देखिए स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जैसा पहले था वही जैसा क्या हो गया, पहले बाद में भी रह गया, मतलब ये हम लोग को पूरा तरह से डिसोसिएट नहीं हो पाया। इसका मतलब यही है कि जैसा हम लोग को सॉलिड फॉर्म में था वैसा ही हम लोग को यहाँ पे क्या चाहिए, एक्वस सॉल्यूशन में भी उसी तरह से रहता है, मतलब अपने आइडेंटिटी को खोता नहीं है। लेकिन वही हम लोग डबल साल्ट में देखते हैं तो डबल साल्ट में सॉलिड स्टेट में तो अपना मेंटेन रखता है आइडेंटिटी को, लेकिन जैसे ही हम लोग एक्वस सॉल्यूशन में उसको डिजोल्व करते हैं तो वह क्या होता है, अपना आइडेंटिटी को खो देता है। बात समझ में आया? तो यही चीज आपको दिखाना चाहते थे, ठीक है। चलिए अब फिर हम लोग चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट में। फर्स्ट पॉइंट समझ में आ गया होगा क्या, अगर हम लोग को डबल साल्ट और कॉम्प्लेक्स साल्ट में अगर हम लोग को कुछ लिखने के लिए आ जाता है कि बताइए उसमें डिफरेंस क्या क्या है, तो हम लोग क्या लिख पाएंगे क्या? हाँ, पूरा बिल्कुल अच्छा तरीके से लिख सकेंगे। बात समझ में आया? तो चलिए फर्स्ट पॉइंट तो आपको बहुत ही अच्छा तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखिए सेकेंड पॉइंट, सेकेंड पॉइंट में डबल साल्ट के लिए देख रहे हैं क्या है, they give taste of all constituent ions. यहाँ पे क्या है कि जो डबल साल्ट में होता है जितने भी आयंस होता है उस सभी का क्या देता है, टेस्ट देता है। क्या देता है, टेस्ट देता है। लेकिन वही हम लोग बात करते हैं किसका, कॉम्प्लेक्स, मतलब कॉम्प्लेक्स साल्ट के लिए। तो कॉम्प्लेक्स साल्ट के लिए क्या होता है, वह सभी कंस्टिट्यूएंट आयंस के लिए क्या होता है, टेस्ट नहीं दे पाता है। समझ में आया? इसमें क्या होता है डबल साल्ट में, वह हर एक कंस्टिट्यूएंट मतलब सभी कंस्टिट्यूएंट जो रहता है आयंस उसका वह टेस्ट देता है। लेकिन वही बात करते हैं कॉम्प्लेक्स साल्ट में, तो वह क-, सभी कंस्टिट्यूएंट आयंस का टेस्ट नहीं दे पाता है। बात समझ में आया? चलिए दोनों पॉइंट समझ में आया। चलिए अब फिर थर्ड पॉइंट के बारे में हम लोग यहाँ पे देखते हैं। तो थर्ड पॉइंट में क्या लिखा हुआ है, their components are present in equimolar ratio. तो ये तो आपको पहले ही बता दिए थे कि दोनों तरफ हम लोग देख रहे थे रिएक्टेंट और प्रोडक्ट की तरफ, तो दोनों तरफ हम लोग को जो मोल था दोनों तरफ क्या था, बराबर था। तभी तो हम लोग बोल रहे थे कि वह हम लोग को क्या है, डबल साल्ट। तो वही चीज जो पहले आपको बताए वही यहाँ इस पॉइंट के द्वारा आपको बताया गया था कि हम लोग कैसे पहचानेंगे डबल साल्ट है कि कॉम्प्लेक्स साल्ट है। बात समझ में आया? तो यही वाला पॉइंट आपको बताए थे। तो ये भी समझ में आ गया कि ये हम लोग को क्या होता है, इक्विमोलर रेशियो में रहता है, और इसमें देख रहे हैं कि हम लोग को इक्विमोलर रेशियो में प्रेजेंट नहीं होता। वही लिखा हुआ है their components are not present in equimolar ratio. बात समझ में आया? चलिए अब देखिए नेक्स्ट जो पॉइंट है वो क्या है, सो देखिए only ionic bond is present in double salt, कि जो डबल साल्ट होता है उसमें जो बॉन्ड रहता है वो कैसा रहता है, आयनिक बॉन्ड रहता है। लेकिन वही यहाँ जब हम लोग कॉम्प्लेक्स साल्ट में देखते हैं तो कॉम्प्लेक्स साल्ट में आयनिक बॉन्ड तो रहता ही है, लेकिन साथ ही साथ क्या रहता है हम लोग को कोऑर्डिनेट बॉन्ड भी रहता है। क्या रहता है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड भी उसमें प्रेजेंट होता है। अब यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, देख लेते हैं पहले कि किसमें आयनिक बॉन्ड है, मतलब कि आयनिक बॉन्ड प्रेजेंट होता है और किसमें आयनिक और कोऑर्डिनेट बॉन्ड आखिर हम बोल रहे हैं यहाँ पे कि उसमें प्रेजेंट होता है, तो कैसे हम लोग कहाँ पे देख सकते हैं। तो देखिए इसी को हम लोग एग्जाम्पल से ही यहाँ पे देखने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे देखिए जैसे ही हम लोग डबल साल्ट में जब डबल साल्ट को जब हम लोग मतलब कि एक्वस सॉल्यूशन में जब हम उसको डिसॉल्व करते थे तो यहाँ पे देखिए सभी चीज यहाँ पे टूट गया था। अब टूट गया, मतलब डिसोसिएट हुआ, तो डिसोसिएट हुआ देखिए सब क्या हो गया, आयंस के साथ टूटा है। क्या हुआ है, आयन के साथ यहाँ पे डिसोसिएट हुआ है। तो इस प्रकार से हम लोग बोल सकते हैं कि ये जो डबल साल्ट होता है वो हम लोग को ये यहाँ बॉन्ड बनाता है आपस में, वो कैसा था, तो सिर्फ और सिर्फ आयनिक बॉन्ड ही रहता है। लेकिन वही बात जब हम लोग आते हैं इसमें, किसमें, कॉम्प्लेक्स साल्ट में जब देखने आते हैं तो देखिए ये जो एग्जाम्पल था, अब इसको जब हम लोग एक्वस सॉल्यूशन में डिसॉल्व किए तो डिसॉल्व करने के बाद देखिए तो सिर्फ स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर वाला सिर्फ क्या हुआ, डिसोसिएट हुआ, वो भी कैसा, आयंस में। लेकिन यहाँ पे देख रहे हैं कि जो और बच गया हम लोग को, जो, जो हम लोग को स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जो कंपाउंड था, जो मॉलिक्यूल था, वो हम लोग को डिसोसिएट नहीं हो पाया। तो यहाँ से हम लोग पहचान सकते हैं कि यहाँ पे देख रहे हैं कि जो पोटेशियम जो सिर्फ अलग हुआ है, यहाँ पे देख रहे हैं कि इसके अनुसार यहाँ पे हम लोग को आयनिक बॉन्ड तो बना, मतलब कि बनता होगा, इसी चलते यहाँ आयंस में टूटा। लेकिन यहाँ पे देख रहे हैं कि आयंस में तो टूटा ही नहीं, इसका मतलब यहाँ जो बॉन्ड होगा वो हम लोग को कैसा होगा, कोऑर्डिनेट बॉन्ड होगा, बॉन्ड होगा, ठीक है, बात समझ में आया? तो इस प्रकार से हम लोग कह सकते हैं कि जो डबल साल्ट होता है, डबल साल्ट में आपका क्या हो रहता है, सिर्फ और सिर्फ आयनिक बॉन्ड होता है। लेकिन वही बात करते हैं कॉम्प्लेक्स साल्ट के लिए, तो कॉम्प्लेक्स साल्ट में आयनिक भी रहता है और साथ ही साथ हम लोग को कोऑर्डिनेट बॉन्ड भी रहता है। बात समझ में आया? चलिए अब फिर आते हैं हम लोग नेक्स्ट पॉइंट में। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, सो देखिए metal are present in normal oxidation state. इसका मतलब क्या है, तो यहाँ पे जैसे कि डबल साल्ट में जो हम लोग को यहाँ मेटल रहता है, जो भी मेटल रहता है उसका जो ऑक्सीडेशन नंबर, ऑक्सीडेशन स्टेट जो होता है वो हम लोग को क्या होता है, नॉर्मल होता है, कि जैसा पहले हो, मतलब जैसा पहले होता है वही अभी भी हो रहा है। जैसे कि यहाँ पे देखिए ये जो हम लोग को कॉम्प्लेक्स साल्ट था, जब यहाँ पे हम लोग डिसोसिएट कर रहे थे, यहाँ पे चार्ज के ही अनुसार देखिए तो यहाँ कितना चार्ज है, एक चार्ज, यहाँ पे भी देखिए माइनस वन चार्ज है, यहाँ पे देखिए प्लस टू है, यहाँ पे देखिए माइनस वन है। बात समझ में आया? तो हम लोग और जान भी रहे हैं कि पोटेशियम के ऊपर जो हम लोग पोटेशियम पर कितना रहता है चार्ज, तो प्लस वन रहता है, मतलब कि पोटेशियम का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना होता है, एक होता है। तो यहाँ पर भी देख रहे हैं तो इस मॉलिक्यूल में भी तो कितना है, एक ही ऑक्सीडेशन स्टेट है। यहाँ पे देख रहे हैं हम लोग जानते हैं कि क्लोरीन का जो ऑक्सीडेशन स्टेट होता है वो माइनस वन होता है, और यहाँ पर भी देख रहे हैं कि इस कंपाउंड में भी हम लोग को क्या मिल रहा है, तो यहाँ पर भी हम लोग को एक ही मिल रहा है, माइनस वन ही मिल रहा है। लेकिन वही जब हम लोग जाते हैं किसमें, कॉम्प्लेक्स साल्ट में, तो कॉम्प्लेक्स साल्ट में क्या होता है कि जो मेटल का जो पहले जो उसका नॉर्मल में जो ऑक्सीडेशन स्टेट होता है वो यहाँ पे नहीं मौजूद होता है। मतलब इसका जो ऑक्सीडेशन स्टेट होता है यहाँ पे आपका जो मेटल होता है उसका ऑक्सीडेशन स्टेट हमेशा वेरिएबल होते रहता है। बात समझ में आया? जैसा कि यहाँ पे देखिए ये जो एग्जाम्पल लिए थे इसको जब हम लोग डिसोसिएट किए तो यहाँ पे देखिए क्या हुआ, तो पोटेशियम के ऊपर जो प्लस वन चार्ज देख रहे हैं, इसका कहने का मतलब है कि यहाँ पे कि पोटेशियम के ऊपर कितना, मतलब पोटेशियम में कितना ऑक्सीडेशन स्टेट होता है, प्लस वन, तो यहाँ पर भी प्लस वन देख रहे हैं। लेकिन जैसे यहाँ पे देख रहे हैं किसमें, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर में, तो यहाँ पे देखिए फेरस जो है, जो आयरन है, आयरन का अगर ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पे निकालिएगा तो वो आपका क्या निकलेगा, तो यहाँ पे वेरिएबल में मिलेगा कि जैसा पहले जो होता है उसका नॉर्मल फॉर्म में जो होता है वो यहाँ पे देखेंगे कि नहीं होता है। बात समझ में आया? हमेशा यहाँ पे चेंज होते रहेगा, कभी प्लस टू कभी प्लस थ्री ऐसे करके होते रहेगा। बात समझ में आया? तो इसी तरह से हम लोग कैसे निकालेंगे इसके बारे में हम लोग आगे डिटेल में पढ़ेंगे, ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे निकालेंगे, कोऑर्डिनेशन नंबर कैसे निकालेंगे। बात समझ में आया? तो ये सारा चीज हम लोग बहुत ही विस्तार पूर्वक आगे पढ़ने वाले हैं यही चैप्टर में, ठीक है। बशर्ते अभी सिर्फ मतलब ऊपर ऊपर आपको बता दे रहे हैं कि आखिर इसमें कैसे कैसे क्या हो रहा है, ठीक है। उसके बारे में हम लोग पूरा डिटेल तो पढ़ेंगे ही। तो यहाँ पे से आपको पता चल ही गया होगा कि ये जो पॉइंट लिखा हुआ है कि metals are present in normal oxidation state, तो यहाँ पे देख रहे हैं कि जो जिसका जो ऑक्सीडेशन स्टेट होता है वही यहाँ भी देख रहे हैं कि डबल साल्ट में, तो उसमें जब डिसोसिएट हो रहा है तो उसमें यहाँ पे देख रहे हैं, या फिर इसी में निकाल के देखिएगा तो उसमें जो उसका ऑक्सीडेशन स्टेट हो रहा है वो पहले जैसा ही होता है। लेकिन वही अगर हम लोग कॉम्प्लेक्स साल्ट में देखते हैं तो जो उसका एक्चुअली में जो होता है ऑक्सीडेशन स्टेट वो यहाँ पे नहीं पाया जाता है, यहाँ पे क्या होता है वेरिएबल हो जाता है। बात समझ में आया, वेरी कर जाता है। तो ये भी पॉइंट समझ में आ गया। अब यहाँ पे एग्जाम्पल तो आपको पता चल गया। तो बताइए कि आपका जो यहाँ पे जितने भी पॉइंट बताया गया, कितना बताया गया, एक दो तीन चार पाँच, पाँच पॉइंट लिखाया गया। तो पाँच पॉइंट में भी आपको अगर कहीं भी दिक्कत है तो बताइए। अभी देखिए फिर से एक बार रिकॉल कर देते हैं। तो फर्स्ट वाला हम लोग क्या देखे थे, तो यहाँ पे आइडेंटिटी के बारे में बात किए थे कि डबल साल्ट वाला क्या करता है, तो वो सॉलिड फॉर्म में अपना आइडेंटिटी को मेंटेन करके रखता है, लेकिन जैसे ही एक्वस सॉल्यूशन में जाता है तो वो अपना आइडेंटिटी को खो देता है। कॉम्प्लेक्स साल्ट का क्या होता है कि ये चाहे इसको सॉलिड स्टेट में रखिए या फिर इसको किसमें, मतलब एक्वस सॉल्यूशन में रखे, दोनों में अपना आइडेंटिटी को क्या करता है, मेंटेन करके रखता है। बात समझ में आया? चलिए फिर यहाँ पे दूसरा में देखे थे कि इसका जो डबल साल्ट का जितने भी कंस्टिट्यूएंट आयंस होता है सभी का ये टेस्ट देता है, और लेकिन कॉम्प्लेक्स साल्ट में क्या होता है कि सभी का टेस्ट नहीं देता है। फिर तीसरा पॉइंट में देखें कि जो इसमें कंपोनेंट्स जो रहता है प्रेजेंट वो हम लोग को कितना में रहता है, इक्विमोलर रेशियो में होता है, और इसमें हम लोग जान रहे थे कॉम्प्लेक्स वाला में कि इक्विमोलर में हम लोग को प्रेजेंट नहीं होता है, ठीक है। चलिए फिर नेक्स्ट वाला हम लोग देखे थे कि यह जो डबल साल्ट है, डबल साल्ट वो सिर्फ और सिर्फ आयनिक बॉन्ड बनाता है, और यहाँ पे देख रहे हैं कि कॉम्प्लेक्स साल्ट में इसमें आयनिक बॉन्ड तो रहता ही है, साथ ही साथ कोऑर्डिनेट बॉन्ड भी रहता है। बात समझ में आया? फिर हम लोग देखे थे लास्ट पॉइंट कि मेटल का जो ऑक्सीडेशन स्टेट रहता है प्रेजेंट, वो नॉर्मल ऑक्सीडेशन स्टेट रहता है, लेकिन वही अगर हम लोग मेटल यहाँ पे देखते हैं, मतलब कि किसमें कॉम्प्लेक्स साल्ट में देखते हैं, तो यहाँ पे मेटल का ऑक्सीडेशन स्टेट वेरी कर जाता है, वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट पाया जाता है। बात समझ में आया? तो चलिए इस तरह से इसका हम लोग क्या किए, तो एग्जाम्पल सहित करके इसका पूरा डिफरेंस को हम लोग समझ सके। तो हम लोग यहाँ तक हम लोग को पता चल गया कि कौन सा डबल साल्ट होगा, कौन सा हम लोग का कॉम्प्लेक्स साल्ट होगा, और ये दोनों है क्या चीज, ये भी हम लोग समझ पाए अच्छी तरीके से, ठीक है। चलिए फिर चलते हैं हम लोग नेक्स्ट टॉपिक में। तो हम लोग क्या किए कि हम लोग कॉम्प्लेक्स साल्ट के बारे में सारा कुछ पढ़ लिए कि कॉम्प्लेक्स साल्ट होता क्या है, उसका टेस्ट किसमें किसमें देता है या नहीं देता है। फिर हम लोग पढ़े उसमें कि उसका जो आइडेंटिटी जो वह मेंटेन करता है वो कौन-कौन सा स्टेट में करता है, ये सारा कुछ हम लोग पढ़ लिए। तो जैसा कि हम लोग कॉम्प्लेक्स साल्ट के बारे में सारा कुछ जान गए, अब यहाँ पे देखना है कि उसको हम लोग रिप्रेजेंट कैसे करेंगे कोई भी कॉम्प्लेक्स साल्ट का। तो देखिए हम लोग जैसा कि देखे थे कि कॉम्प्लेक्स साल्ट का जो हम लोग एग्जाम्पल लिए थे, तो एग्जाम्पल में हम लोग इसी टाइप से बहुत सारा एग्जाम्पल लिए थे, है कि नहीं। तो अब देखिए यहाँ पे कि यहाँ पे जितने भी स्पीसीज यहाँ पे मौजूद होते हैं कॉम्प्लेक्स साल्ट में, तो उसको हम लोग कुछ-कुछ नामकरण करते हैं, तो उसको क्या, किसको क्या बोलते हैं उसको हम लोग समझना बहुत ही जरूरी होता है। तो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपको कुछ और बता देना चाहते हैं कि देखिए यह चैप्टर है कि धीरे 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 क्या होते चले जाएगा, थोड़ा थोड़ा कंसेप्चुअल होते चला जाएगा, और यह क्या करेगा कि आपको पूरा पूरी फोकस रख करके वीडियो को देखने का डिमांड करेगा, ठीक है। मतलब कि आप पूरा पूरी अच्छा तरीका से हर एक वीडियो को देखते चले जाना पड़ेगा और बारीकी से उसको नोट कीजिएगा और उसको बार बार जितना हो सकेगा आप उसको रिवीजन करते चले जाइएगा, क्योंकि मैंने पहले ही बता रखा है और विश्वास नहीं है तो आप अपने सीनियर्स जितने भी स्टूडेंट्स होंगे भैया दीदी, तो उनसे आप जरूर पूछे कि आपको कोऑर्डिनेशन कंपाउंड जो चैप्टर है वह पढ़ने में आपको कैसा लगा था और क्या इसको हम इजीली तरीके से अपने हाथ में हैंडल कर सकेंगे या नहीं कर सकते हैं। तो सभी यही बोलेंगे कि नहीं, यह जो चैप्टर है बहुत ही टफ है, क्योंकि इसको बारीकी से समझना बहुत ही डिफिकल्ट हो जाता है। इसी चलते मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ कि बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको वैसा सेटिंग करके आपको बता रहा हूँ कि किसको क्या बताऊँ और कहाँ पे कौन सा चीज़ बताऊँ जिसके चलते आपको अच्छा से पूरा नॉलेज हो जाए। तो इसी चलते मैं जैसे जैसे आपको बताते चले जा रहा हूँ, आप भी कोशिश कीजिए कि आप उसको बारीकी से फॉलो करते चले जाए और जो मैं कहता हूँ उसको आप करते चले जाएं, ठीक है। तो चलिए, तो आप पूरा अच्छा तरीके से फोकस करके, क्योंकि देखिए यहाँ से थोड़ा थोड़ा लेवल क्या होता चलेगा, बढ़ते चला जाएगा। जैसे जैसे वीडियो को आगे देखते चले जाइएगा आपको डिफिकल्टीज का क्या करेगा तो सामना करते चलना पड़ेगा, समझ में आया। तो इसी चलते आप पूरा अच्छा तरीका से फोकस करके आप वीडियो को देखते चले जाए। देखिए अब यहाँ पे जो हम लोग रिप्रेजेंट कर रहे हैं कॉम्प्लेक्स साल्ट को, वो उसमें देखिए किसको क्या बोलते हैं। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि ये ये जो ब्रैकेट है इसको हम लोग कौन से ब्रैकेट बोलते हैं, स्क्वायर ब्रैकेट के बोलते हैं। क्या बोलते हैं, स्क्वायर ब्रैकेट। अब यहाँ पे देखिए स्क्वायर ब्रैकेट के पहले क्या चाहिए, स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर जो रहता है, अब ये जो बाहर है कभी-कभी क्या हो सकता है, इधर लेफ्ट साइड भी हो, कभी होता है कि स्क्वायर ब्रैकेट के इधर राइट साइड भी होगा। बात समझ में आया? तो यहाँ पे देख रहे हैं कि जो यहाँ पे लेफ्ट साइड है, जो यहाँ पे पोटेशियम है, तो यहाँ पे देखिए जो स्क्वायर ब्रैकेट है उससे बाहर है। अब बाहर वाला जो आपका रहता है, जो भी आपका रहता है आइटम हो या फिर कुछ भी रहे, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, तो उसको हम लोग आयोनाइजेबल स्फीयर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, आयोनाइजेबल स्फीयर। क्यों इसको आयोनाइजेबल स्फीयर बोलते हैं? क्योंकि हम लोग जान रहे हैं कि जब भी हम लोग कॉम्प्लेक्स साल्ट को जब हम लोग एक्वस सॉल्यूशन में डिसॉल्व करते हैं, तो उसमें जो हम लोग को डिसोसिएट होता है वो कौन सा सिर्फ होता है, जो स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर होता है, सिर्फ वही हम लोग को डिसोसिएट होता है। इसी चलते वह ये क्या होता है, हम लोग को आयन में बदल जाता है। इसी चलते हम लोग इसको क्या बोलते हैं, आयोनाइजेबल स्फीयर बोलते हैं। और फिर हम लोग जान रहे हैं कि जो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जितने भी हम लोग को रहता है यहाँ पे एलिमेंट, जो भी हम लोग को यहाँ पे रहता है, तो उन लोग भी हम लोग को क्या होता है कि उसको चाहे हम लोग एक्वस सॉल्यूशन में डालें या फिर उसको सॉलिड स्टेट में रखें, ये हम लोग को आयोनाइजेबल होता ही नहीं है। क्या होता है कि जैसा वो है कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाया हुआ रहता है, उसी टाइप से उन लोग जुड़ा हुआ रहता है, उन लोग डिसोसिएट नहीं हो सकता है, उन लोग हो ही नहीं पाता है। तो यहाँ पे देख रहे हैं, इसी चलते ये जो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर वाला जितने भी एलिमेंट है, इसको जो हम लोग बोलते हैं इस कंपाउंड को, उसको हम लोग क्या बोल रहे हैं, तो नॉन आयोनाइजेबल स्फीयर कहते हैं। मतलब ये जो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जितने भी पार्ट होते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, non ionizable sphere. Non ionizable sphere क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये आयन में डिसोसिएट नहीं होते हैं। बात समझ में आया? अब इसी को देखिए नॉन आयोनाइजेबल स्फीयर, यही जो पोर्शन है, ई पोर्शन मतलब कि स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर वाला पोर्शन को हम लोग क्या बोलते हैं, कॉम्प्लेक्स आयन भी बोलते हैं, क्योंकि ये देखिए एक दूसरे से जुड़ा हुआ है और ये बड़ा मॉलिक्यूल है, तो इसी चलते इसको हम लोग क्या बोलते हैं, कॉम्प्लेक्स आयन भी बोला जाता है। ठीक है, और इसी को हम लोग क्या बोला जाता है, कोऑर्डिनेशन एंटिटी भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है, कोऑर्डिनेशन एंटिटी। ठीक है, चलिए तो इस तरह से हम लोग यहाँ पे नामकरण दे दिए। ठीक है, चलिए अब फिर यहाँ पे देखिए कि जो स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर है उसको हम लोग और भी क्या-क्या नाम से जानते हैं, तो उसको हम लोग सिंपल आयन या फिर मोबाइल आयन के नाम से भी जानते हैं। क्यों कहते हैं इसको मोबाइल आयन, तो हम लोग जानते हैं कि जैसे इसको डिसोसिएट होता है, जैसे ही इसको हम लोग डिसॉल्व करते हैं एक्वस सॉल्यूशन में, तो वो हम लोग को क्या होता है, तो ये हम लोग को आयंस में मतलब कि डिसोसिएट हो जाता है, और ये क्या होता है कि पूरा इधर उधर हम लोग को क्या होता है, तो ये घूमने लगता है। क्या होता है, घूमने लगता है। इसी चलते इसको ऐसा आयन को हम लोग क्या बोलते हैं, मोबाइल आयन भी बोलते हैं। अब बात समझ में आए कि इसको मोबाइल आयन क्यों बोलते हैं, सो ठीक है। चलिए अब बात आता है कि ये जो स्क्वायर ब्रैकेट है, क्या चीज, ये जो स्क्वायर ब्रैकेट है इसके अंदर जो यहाँ पे एलिमेंट है उन लोग को हम लोग क्या क्या यहाँ पे बोलेंगे। सो तो यहाँ पे देखिए जब भी हम लोग सेंट्रल में, मतलब यहाँ से सेंट्रल जो यहाँ पे सेंट्रल बोल रहे हैं, यहाँ पे जो हम लोग को स्क्वायर ब्रैकेट होगा, क्या चीज, यहाँ पे जो हम लोग को स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जो भी रहेंगे, यहाँ में देखना है कि कौन सा हम लोग को, कौन सा हम लोग को आइटम हम लोग को क्या है, मेटल है, क्या चीज, मेटल है। यहाँ पे देखिए स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर वाला का चर्चा हम लोग नहीं करेंगे, अभी ये चर्चा कर रहे हैं हम लोग स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर वाला। तो अंदर में देखना है कि स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर में जो हम लोग को मेटल नजर आए, तो यहाँ पे देखिए मेटल कौन सा है, तो यहाँ पे देख रहे हैं कि आयरन है, एफ ई है, तो एफ ई हम लोग को क्या चाहिए, तो वो हम लोग को मेटल है। तो ये जो मेटल होता है स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर वाला, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, सेंट्रल मेटल कहते हैं। क्या बोलते हैं, सेंट्रल मेटल कहते हैं। बात समझ में आया? चलिए अब यहाँ पे देखिए सेंट्रल मतलब यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जितने भी चीज रहेंगे तो एक तो हम लोग को डिसाइड हो जाएगा कि जो भी मेटल होगा उसको हम लोग क्या बोल देंगे, सेंट्रल, सेंट्रल मेटल बोलेंगे। क्या बोलेंगे, सेंट्रल मेटल। लेकिन और उसके अलावा जो भी चीज हम लोग को बच जाएगा स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर में, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, लिगेंड बोलेंगे। क्या बोलेंगे, लिगेंड। बात समझ में आया? यहाँ पे क्या है लिगेंड के रूप में, तो यहाँ पे देख रहे हैं सीएन है, क्या चीज है, साइनाइड है, तो उसको हम लोग क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, लिगेंड। बात समझ में आया? तो यहाँ से हम लोग को समझ में आया कि आयोनाइजेबल स्फीयर किसको बोल रहे हैं, या फिर सिंपल आयन या फिर मोबाइल आयन किसको बोल रहे हैं। फिर नॉन आयोनाइजेबल स्फीयर क्या है, किसको हम लोग बोल रहे हैं, कॉम्प्लेक्स आयन किसको बोल रहे हैं, या फिर कोऑर्डिनेशन एंटिटी किसको बोल रहे हैं, वो भी हम लोग समझ गए। फिर यहाँ देखें सेंट्रल मेटल आइटम किसको बोलेंगे, वो भी हम लोग समझ गए। लिगेंड क्या है उसको भी हम लोग समझ गए। अब यहाँ पे देखिए जो यहाँ पे लिगेंड रहता है, लिगेंड के बाद यहाँ पे देखिए कुछ नंबर हम लोग को दिखेगा, कभी फोर दिखेगा, कभी फाइव दिखेगा, कभी थ्री दिखेगा। तो इस तरह का जो नंबर रहेगा उस नंबर को हम लोग क्या बोलते हैं, कोऑर्डिनेशन नंबर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कोऑर्डिनेशन नंबर। अब ये कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होता है, तो ये सारा चीज को हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो बशर्ते अभी जो यहाँ पे हम लोग चार्ट बना के आपको बता रहे हैं, ये हम लोग को रिप्रेजेंट करने का एक तरीका था कॉम्प्लेक्स साल्ट को, कि हम लोग जो इस तरह का हम लोग दर्शाते हैं, तो दर्शाते हैं तो हम लोग कौन सा जो स्पीसीज है, जितने भी स्पीसीज है उसको हम लोग क्या, किसको क्या बोलेंगे उसके बारे में हम लोग यहाँ पे देखें। बात समझ में आया? तो सेंट्रल मेटल आइटम किसको बोल रहे हैं वो भी समझ गए, फिर यहाँ लिगेंड किसको बोल रहे हैं वो भी समझ गए। ये जो नंबर है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, तो कोऑर्डिनेशन नंबर बोलते हैं। ये कोऑर्डिनेशन नंबर क्या दर्शाता है वो हम लोग आगे देखेंगे ही, ठीक है। तो चलिए इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, एक भी एक कॉम्प्लेक्स साल्ट को रिप्रेजेंट करते हैं। तो चलिए हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं और उसमें आपको पूछते हैं कि कौन क्या है, तो उस हिसाब से अगर यदि आप बताते हैं तो मैं समझ जाऊंगा कि हाँ आपको पूरा अच्छा तरीका से आप समझ गए हैं कि कॉम्प्लेक्स साल्ट को कि, और जितने भी एंटिटी, जितने भी यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि स्पीसीज, तो उसमें देखेंगे कि किसको क्या बोलते हैं वो आप अच्छा तरीके से समझ पाए या नहीं समझ पाए। तो हम एक एग्जाम्पल लिखते हैं, उसमें आप बताइएगा कि कौन क्या है, ठीक है। चलिए तो चलिए आपके पास है जो एक एग्जाम्पल लेकर लाए हैं। तो चलिए आप यहाँ पे बताइए कि कौन सा क्या है, मतलब कि ये क्या है, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसको क्या बोलेंगे, इसको क्या बोलेंगे, सारा चीज को आपको खुद अपने आप बताना है कि आखिर ये चीज क्या है। तो जैसा कि आप वीडियो को रोके और आप उसको लिखे अपने कॉपी में कि आखिर कौन क्या है, ठीक है, उसको रिप्रेजेंट कीजिए। तो चलिए हम लोग लेट नहीं करते हैं, अभी तुरंत आपको बताते हैं कि कौन क्या है, ठीक है। चलिए तो चलिए आप इसी तरह से आंसर दिए होंगे। सबसे पहले देखे होंगे कि स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर कौन कौन है। तो यहाँ पे देखिए कि स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर कौन सा था, तो सल्फेट था, मतलब कि SO4 था। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देख रहे हैं कि हम लोग डिसॉल्व जैसे करेंगे इसको एक्वा सॉल्यूशन में, तो हम लोग को ये क्या होगा, आयन के फॉर्म में टूट जाएगा, है कि नहीं। तो आयन के फॉर्म में टूट जाएगा, तो इसी चलते इसको हम लोग क्या बोलते हैं, आयोनाइजेबल स्फीयर बोलते हैं, ठीक है। और ऐसे भी जान सकते हैं कि जो भी हम लोग का स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर रहता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, आयोनाइजेबल स्फीयर बोलते हैं या फिर मोबाइल आयन बोलते हैं, है कि नहीं। चलिए तो ये समझ में आया। अब यहाँ पे देखिए कि जो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जो रहता है, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर वाला को हम लोग क्या बोलते हैं, उस पोर्शन को हम लोग नॉन आयोनाइजेबल स्फीयर बोलते हैं या फिर कॉम्प्लेक्स आयन बोलते हैं। ये भी समझ गए थे। अब यहाँ पे देखते थे हम लोग कि सबसे पहले कि जो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर में, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर मतलब ये पोर्शन हो गया, और ये पोर्शन में देखते हैं कि हम लोग को कौन सा मेटल है। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि कॉपर हम लोग को यहाँ पे मेटल दिखाई दिया। इसका मतलब जो यहाँ पे मेटल होता है, मेटल वही मेटल हम लोग को क्या हो जाता है, तो सेंट्रल मेटल हो जाता है। क्या हो जाता है, सेंट्रल मेटल हो जाता है। तो ये भी पता चल गया। उसके बाद हम लोग ये भी जान रहे थे कि स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर सेंट्रल मेटल जो रहता है उसके अलावा जो भी रहेगा हम लोग का स्पीसीज, वो स्पीसीज हम लोग को क्या कहलाएगा, लिगेंड कहलाएगा। क्या कहलाएगा, लिगेंड। तो यहाँ पे देख रहे हैं सिर्फ हम लोग का अमोनिया है, तो अमोनिया यहाँ पे क्या हो गया, लिगेंड हो गया। बात समझ में आया। चलिए और फिर हम लोग बोले थे कि यहाँ पे स्पीसीज में यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ पे हम लोग को कुछ नंबर दिखाई देता है। अब ऐसा नहीं कि यहाँ थ्री वाला देखने जाइएगा, ये थ्री तो ये अमोनिया का फॉर्मूला में ही चल गया था। उसके अलावा देखिए तो अलावा क्या है यहाँ पे, उसके अलावा तो यहाँ देख रहे हैं चार है, तो चार यहाँ पे जो ये नंबर है, ये नंबर हम लोग को क्या दिखाता है, कोऑर्डिनेशन नंबर। और ये कोऑर्डिनेशन नंबर बताता है कि जो हम लोग को सेंट्रल आइटम है, सेंट्रल मेटल आइटम है, उसके साथ कितने अमोनिया जुड़ा हुआ है, तो चार अमोनिया जुड़ा हुआ है। और यही जो कितने नंबर में जुड़ा हुआ है इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, कोऑर्डिनेशन नंबर। तो बता आप इसी तरह से दर्शा लिए थे अपने अपने कॉपी में, तो बिल्कुल सही, आपको उसी तरह से मेहनत करते चलना है, ठीक है। चलिए तो इस तरह से हम लोग समझ चुके हैं अच्छा तरीका से कि आखिर हम लोग कॉम्प्लेक्स साल्ट का कैसे हम लोग उसमें जितने भी स्पीसीज है उसको रिप्रेजेंट कैसे करेंगे। अब ऐसा नहीं कि कहीं पूछा है सेंट्रल मेटल आइटम क्या है, तो यहाँ पे हम लोग को पता ही नहीं कि ये है सेंट्रल मेटल आइटम कि ये है। और कभी-कभी तो मिस्टेक ये कर लेते हैं लोग कि मान के चलिए ये जो शुरू वाला हम लोग एग्जाम्पल लिए थे, यहाँ पे भी हम लोग को मेटल दिख रहा है और यहाँ पर भी मेटल दिख रहा है। लेकिन कभी-कभी उन लोग क्या करते हैं ना कि स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर वाला को क्या बोलने लगता है, सेंट्रल मेटल। अरे वैसा थोड़ी ना है, हम लोग ये जो सेंट्रल मेटल एटम, सबसे पहले तो हम लोग देखे थे स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर वाला हम लोग को सबसे पहले देखना है कि जो भी रहेगा, चाहे वो लेफ्ट साइड रहे या फिर राइट साइड रहे, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, आयोनाइजेबल स्फीयर बोलते हैं। अब यहाँ पे हम लोग बात कर रहे थे स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर, तो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर हम लोग को जो मेटल रहेगा उसी को हम लोग बोलते हैं सेंट्रल मेटल। बात समझ में आया? और सेंट्रल मेटल के अलावा जो भी चीज रहेगा उसको हम लोग क्या बोलते हैं, लिगेंड बोलते हैं, ठीक है। और ये नंबर रहता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कोऑर्डिनेशन नंबर। बात समझ में आया? तो इस तरह से इसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं। बात समझ में आया? चलिए, तो बहुत ही आसान तरीकों से आपको सारा कुछ एक्सप्लेन कर दिए, ठीक है। अब चलते हैं आगे। तो आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही रहने देते हैं क्योंकि वीडियो थोड़ा लंबा हो जा रहा है, तो हम लोग कोशिश करें, और देखिए थोड़ा कंसेप्चुअल भी आ जा रहा है, तो कोशिश करें कि जितना भी एक लेक्चर में बताया जाता है उसे आप दिन भर में जितना भी समय लगे आप उसको कवर कर लें और इसको बार-बार रिवाइज करने की कोशिश करें। मैं पहले से ही कहते आ रहा हूँ कि यह चैप्टर उतना टफ नहीं है जितना स्टूडेंट मान लेते हैं, बशर्ते जितना उसे उस स्टूडेंट को बोला जाए और उसे अगर वो फॉलो करते चला जाता है तो हर एक चैप्टर उसके लिए आसान हो जाएगा। और मैं ज़्यादा से ज़्यादा प्रयत्न कर रहा हूँ इस चैप्टर को लेकर कि आपको बहुत ही आसान तरीकों से सारा कुछ समझ में आए, ठीक है। तो यह मेरा पहला लेक्चर था और कोशिश कीजिए कि मेरा हर एक लेक्चर को फॉलो करने के लिए। तो देखिए, चाहता तो मैं और आगे तक बता देता, लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि आपके ऊपर ज़्यादा बोझ ना हो, इसी चलते मैं इस वीडियो को यहीं पे रोक रहा हूँ। अब देखिए अगला लेक्चर में जो हम लोग मतलब क्लियर करेंगे वो कौन सा कौन सा पोर्शन हम लोग क्लियर करेंगे। तो यहाँ पे जैसे कि हम लोग पढ़े कि जितना भी जैसे कॉम्प्लेक्स साल्ट के बारे में यहाँ पे देखे तो कॉम्प्लेक्स साल्ट में यहाँ जितने भी स्पीसीज थे उसके कुछ कुछ नामकरण हम लोग दिए, जैसे कि आयोनाइजेबल स्फीयर था, नॉन आयोनाइजेबल स्फीयर था, सेंट्रल मेटल था, लिगेंड था, कोऑर्डिनेशन नंबर था। उसी तरह से हम लोग ऑक्सीडेशन स्टेट ये सब देखेंगे तो उसको क्या करेंगे हम लोग बारीकी से और अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करेंगे अगले लेक्चर में, ठीक है। तो अभी चाहता तो अभी उसको क्लियर कर लेता, लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि उसे अगले लेक्चर में कंप्लीट कर लिया जाए। तो चलिए, तो इसी तरह से दोस्तों आप पढ़ाई करते रहें और फिर हम लोग क्या करेंगे, इस जंग में, जिस जंग में हम लोग तैयारी कर रहे हैं उसे हम लोग ज़रूर से ज़रूर जीतेंगे, ठीक है। सिर्फ आपका साथ रहे और इसी तरह से अगर आप लगातार हमें फॉलो करते चले जाए तो आप हर एक एग्जाम में सफलता पाते रहेंगे, ठीक है दोस्तों। तो फिर हम लोग मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए ओके बाय।